नमस्कार दोस्तों, Jan Samvad न्यूज में आपका स्वागत है। समय हो चला है देश दुनिया की फटाफट बड़ी अपडेट को जानने का। पहली बड़ी अपडेट में बात होगी हिंडनबर्ग के बाद अडानी ग्रुप्स को क्रेडिट सुइस के बड़े झटके की। वहीं बात करेंगे स्वीडन नहीं बल्कि फिनलैंड क्यों बन रहा है नाटो सदस्य की। वहीं जानेंगे कि शाहरुख खान के बड़े जलवे की सात दिन में की है बम्पर कमाई, 640 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार। जहां दोस्तों वहीं बात करेंगे राजस्थान में सियासी संकट के दौरान इक्यासी विधायकों के दिए गए इस्तीफे की। वहीं जानेंगे अजमेर दरगाह में उर्स के दौरान विवादित नारे पर भिड़े गुटों पर दर्द है मुकदमा। जी हाँ दोस्तों, वहीं बात करेंगे दिल्ली मेयर चुनाव पर आ गई डेट की। जी हाँ दोस्तों, वहीं जानेंगे बीबीसी डॉक्यूमेंट्री पर बीजेपी का पलटवार, बोला चाइनीज से लिंक है ये बीबीसी डॉक्यूमेंट्री। जी हाँ दोस्तों, वहीं आखिरी के बुलेटिन में जानेंगे सन 2023 के Budget सत्र पर क्या बोले हैं Rahul Gandhi. जी हाँ दोस्तों, एक एक खबर विस्तार से जानेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा निवेदन है आपसे, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाइएगा। जहां दोस्तों आपको बता दें पहली सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है अडानी के बाद, हिंडनबर्ग के बाद अडानी ग्रुप को क्रेडिट सुइस ने दिया बड़ा झटका, फिर से शेयर में हो गया है धड़ाम। जहां दोस्तों आपको बता दें एक बार फिर ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट ने मचा दिया तहलका। अडानी ग्रुप्स के शेयर में बुधवार को एक बार फिर शेयर में धड़ाम कर दिया है। सबसे ज्यादा 35% तक की गिरावट अडानी इंटरप्राइज शेयर्स में आई है। अडानी ग्रुप्स के शेयर्स में यह गिरावट ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद आई है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में कहा गया है कि क्रेडिट सुइस ग्रुप एजी ने अपने प्राइवेट बैंकिंग पॉइंट्स में मार्जिन लोन के बतौर कोलेक्टर गौतम अडानी ग्रुप्स की कंपनियों ने फंड लेने बंद कर दिए हैं। आपको बता दें अडानी ग्रुप्स की इन कंपनियों ने नोट्स को जीरो वॉल्यूम लीड पर जारी किया था। आपको बता दें 35% तक अडानी ग्रुप्स इंटरप्राइजेज में आई है गिरावट। आपको बता दें क्रेडिट सुइस ग्रुप एजी से जुड़ी खबर आने के बाद अडानी इंटरप्राइजेज में धड़ाम से बुधवार कारोबार में एक बार फिर से गिरावट आई है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें आखिरी बार अट्ठाईस दशमलव चार पाँच परसेंट के साथ बंद हो गया शेयर बाजार। जी हाँ दोस्तों, वहीं आपको बता दें सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, स्वीडन नहीं फिनलैंड क्यों बन रहा है नाटो का सदस्य। आपको बता दें कुरान जलाने की घटना पड़ गई है भारी। जी हाँ दोस्तों, Turki ने फिनलैंड की नाटो सदस्यता पर सहमति देने के संकेत देने लगे हैं। स्वीडन ने कहा कि उनका देश स्वीडन से पहले फिनलैंड की सदस्यता को मंजूरी दे सकता है। स्वीडन ने Turki के खिलाफ एक विरोध प्रदर्शन के दौरान कुरान जलाने की घटना दोनों देशों के दौरान एक बड़ा बदलाव दिखा रहा है। जहां दोस्तों स्वीडन को पड़ गया कुरान जलाना भारी। आपको बता दें वहीं सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, शाहरुख खान का जलवा सातवें दिन बम्पर कमाई, एक हफ्ते में 440 करोड़ रुपए का बड़ा बिजनेस। जहां दोस्तों आपको बता दें शाहरुख खान, दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम की फिल्म पठान बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार कमाई कर रही है। आपको बता दें फिल्म की पहले हफ्ते की कमाई देखकर सभी के होश उड़ गए हैं। आपको बता दें शाहरुख खान का या स्मार्ट फैंस पर चढ़कर बोल रहा है। आपको बता दें, उनकी हालिया फिल्म रिलीज पठान ने बॉक्स ऑफिस पर बम्पर कमाई कर रही है। आपको बता दें, पठान को रिलीज हुए अभी सिर्फ एक हफ्ता हुआ है और वहीं वर्ल्ड वाइज पर 640 करोड़ रुपए की कमाई हो गई है। भारत में 300 करोड़ रुपए के आंकड़े पार हो गए हैं। जहां दोस्तों आपको बता दें, वहीं सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही राजस्थान से। राजस्थान सियासी संकट के दौरान इक्यासी विधायकों ने दिया था इस्तीफा, उन्हें वापस ले लिया। सचिव ने एससी को दिया है बड़ी जानकारी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें, सियासी राजस्थान में संकट के दौरान 25 सितंबर को दिए गए इक्यासी विधायकों के इस्तीफे को वापस ले लिया है। विधानसभा सचिव ने हाईकोर्ट को दी है जानकारी। जी हां दोस्तों, बता दें, राजस्थान विधानसभा के सचिव सोमवार को हाईकोर्ट को बताया कि इक्यासी विधायकों ने सितंबर सन 2022 में राजनीतिक संकट के दौरान राजस्थान विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी ने त्यागपत्र सौंपा और उन्हें वापस ले लिया है। राजस्थान हाईकोर्ट को एक रीट याचिका के जवाब सूचित किया है। आपको बता दें, 25 सितंबर को विधानसभा अध्यक्ष को दिए गए विधायकों को इस्तीफे स्वैच्छिक नहीं थे और उन्हें वापस ले लिया गया। जी हाँ दोस्तों, वहीं आपको बता दें, सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। अजमेर दरगाह के उर्स के दौरान विवादित नारे पर भिड़े दो गुट, कमेटी ने दर्ज कराया है एफआईआर। जहां दोस्तों आपको बता दें, राजस्थान के अजमेर में सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती के आठ सौ ग्यारहवें उर्स के मौके पर विवादित नारों को लेकर दो गुटों के बीच मार हो गई है। इसके बाद दरगाह कमेटी ने आरोपियों के खिलाफ थाने में एफआईआर दर्ज कराया है। कमेटी ने पहले ही बताया था कोई विरोधी नारेबाजी नहीं होनी चाहिए। लेकिन आपको बता दें, वहीं सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, दिल्ली मेयर चुनाव की डेट आ गई है। एलजी ने मांगी है केजरीवाल की बात। आपको बता दें, सबसे बड़ी अपडेट है, दिल्ली में 6 जनवरी को एमसीडी मेयर चुनाव होने वाला था, लेकिन उस दिन संसद में भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी परिषद के बीच एक बार फिर झड़प हो गई। हंगामे के बाद संसद में स्थगित कर दिया गया था और मेयर चुनाव को भी रोक दिया गया था। बीते दिनों में दिल्ली सरकार के उपराज्यपाल ने पत्र लिखकर 3, 4 या 6 फरवरी के बीच एमसीडी की बैठक आयोजित करने का प्रस्ताव भेजा, यानी इसी महीने हो सकता है दिल्ली मेयर का चुनाव। जी हाँ दोस्तों, वहीं सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। आपको बता दें, टैक्स छूटेगा, साधेगा मिडिल क्लास। जी हाँ दोस्तों, अब आवाज देंगे पीएम मोदी गरीबों को और ज्यादा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, मोदी सरकार ने बनाया एक नया बजट सत्र। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के बजट की आर्थिक समीक्षा विवेचना कर रही है, लेकिन इसके राजनीतिक निरार्थ भी निकाले जा रहे हैं। आपको बता दें, सन 2018 के बाद पहली बार मोदी सरकार ने टैक्स लेवल बदल दिया है। अब कुल 7 लाख रुपए कमाई करने वाले को नहीं देना होगा टैक्स। जी हाँ दोस्तों, पीएम मोदी आवास योजना पर भी एक बड़ा खुलासा हुआ है। आपको बता दें, सरकार ने करोड़ छाछठ फीसद का इजाफा कर और उनहत्तर हजार करोड़ रुपए की आवंटिका दी है। साफ तौर पर सरकार ने एक तरफ से शहरी मिडिल क्लास को साधा है, वहीं ग्रामीणों में भी आवास को देने के लिए चौवन हज़ार चार सौ सतासी करोड़ रुपए जारी कर दिए जहाँ दोस्तों जहाँ दोस्तों वही सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, आपको बता दें इस वक्त की Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra से आपको बता दें, माता खीर भवानी मंदिर के बाद Rahul Gandhi ने हजरत बल दरगाह पर झुकाया सिर। जहाँ दोस्तों आपको बता दें, Rahul Gandhi और पार्टी की महासचिव प्रियंका गांधी मंगलवार को कश्मीर घाटी के दरबल तुलमुल्ला स्थित खीर भवानी दुर्गा मंदिर पहुँचे और इस दौरान उन्होंने मंदिर में माथा टेका और मां का आशीर्वाद लिया। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi और पार्टी की महासचिव प्रियंका गांधी शामिल रही हैं। जी हाँ दोस्तों, वहीं सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, आपको बता दें सिर तन से जुदा के नारे लगाने वाले आरोपी गिरफ्तार, इंदौर पुलिस ने एनएस की कार्रवाई के बाद भेजा जेल। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट है, इंदौर पुलिस ने सिर तन से जुदा नारे वाले आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ कार्रवाई एनएस के तहत की गई है। बता दें कि शाहरुख खान की फिल्म पठान रिलीज होने के बाद कुछ भड़काऊ नारेबाजी किए जाने वाले लोगों पर मुकदमा दर्ज था और उन्हें गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। जहां दोस्तों वहीं सबसे बड़ी अपडेट में आपको बता दें, बीबीसी डॉक्यूमेंट्री मामले में बीजेपी सांसद को दिखा है चीनी लिंक, जानिए कैसे। जी हां दोस्तों, आपको बता दें इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही। हाल ही में बीबीसी डॉक्यूमेंट्री को लेकर मचे बवाल के बीच भाजपा ने आरोप लगाया कि यह सब पैसे लेकर भारत के खिलाफ एक दुष्प्रचार किया जा रहा है और एक एजेंडा चलाया जा रहा है। आपको बता दें भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सांसद और वरिष्ठ अधिवक्ता महेश जेठमलानी ने कहा है कि बीबीसी काफ़ी अधिक पैसे की ज़रूरत थी और वह चीनी से लिंक कर या एक भारत के खिलाफ साजिश रची जा रही है। जहां दोस्तों बता दें महेश जेठमलानी का दावा है कि उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि बीबीसी ने जम्मू कश्मीर का छोटा नक्शा प्रकाशित करने के बाद सन 2021 में भारत सरकार ने माफ़ी मांगी थी और नक्शे को सही किया था। इसके अलावा बीबीसी के पास भारत के खिलाफ दुष्प्रचार फैलाने का एक लंबा इतिहास रहा है। पीएम मोदी विरोधी डॉक्यूमेंट्री दुष्प्रभाव और अप्रिय कड़ी बताई जा रही है। जहां दोस्तों आपको बता दें उनका दावा है कि बीबीसी डॉक्यूमेंट्री बिकाऊ है। जहां दोस्तों जहां दोस्तों वही सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही सन 2023 के Budget सत्र से Rahul Gandhi नाखुश हैं Budget सत्र से। जहां दोस्तों आपको बता दें कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi ने Budget सत्र को निराशाजनक करार दिया है। कई अन्य नेताओं ने भी Budget की आलोचना कर रहे हैं। जहां दोस्तों आपको बता दें सबसे बड़ी अपडेट है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बुधवार एक फरवरी को वित्त वर्ष सन दो हज़ार तेईस चौबीस का Budget पेश किया। Budget पर कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi ने प्रतिक्रिया दी। उन्होंने Budget को मृतकाल कहा है। आपको बता दें वहीं बीजेपी का दावा है कि यह एक आने वाले समय के लिए अमृतकाल होगा। जहां दोस्तों आपको बता दें Rahul Gandhi ने आगे कहा कि एक परसेंट अमीर के पास चालीस परसेंट संपत्ति के मालिक हैं, वहीं पचास परसेंट गरीब, चौंसठ परसेंट जीएसटी का भुगतान करते हैं, वहीं बयालीस परसेंट युवा बेरोजगार हैं। फिर भी पीएम को परवाह नहीं है। यह Budget साबित करता है कि भारत के भविष्य की चिंता सरकार को नहीं है और कोई रोड मैप ही नहीं है बेरोजगारों के लिए। जहां दोस्तों और गरीबी के लिए आपको बता दें केंद्र सरकार ने Budget को अमृतकाल बताया है, लेकिन आपको बता दें केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने यह कहा मोदी सरकार का सन 2023 का Budget अमृतकाल और मजबूत आधारशिला वाला Budget सत्र रहेगा। दरअसल अपनी राय कमेंट के माध्यम से जरूर बताएगा। इस बुलेटिन में बस इतना ही, मिलेंगे आपको अगली बड़ी अपडेट में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।